Tejashwi Yadav अगर मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं तो उन्हें और कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। जी हां, ये नसीहत दी गई है हम के प्रवक्ता दानिश रिजवान की तरफ से। आपको बता दें कि पिछले दो महीने से नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav राजधानी patna में नहीं थे, ना ही bihar में थे और दिल्ली में अपने पिता की सेवा कर रहे थे। लेकिन इन सब के बीच bihar के सियासी गलियारों में उनकी चर्चाएं खूब हो रही थी। वो इसलिए क्योंकि जब भी आपदा की घड़ी से bihar गुजरता है, जब संकट की घड़ी में bihar की जनता होती है तो Tejashwi Yadav नदारद होते हैं और सत्ता पक्ष की तरफ से ये आरोप एक बार नहीं बल्कि कई बार लगाया गया है। और ऐसे में जब दो महीने बाद नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav patna आते हैं, उनकी सक्रियता चरम पर दिखाई दे रही है। एक तरफ जहां प्रदेश कार्यालय में पहुंचते ही उन्होंने अपने वरीय नेताओं से बातचीत की, तो दूसरी तरफ कल राघोपुर विधानसभा क्षेत्र के लिए वो निकल पड़े। दरअसल राघोपुर उनका खुद का विधानसभा क्षेत्र है और वहां पर जो भी समस्याएं लोगों के सामने आ रही है उसको लेकर उनसे बातचीत की। आपको बता दें कि इस पूरे यात्रा के दौरान, इस पूरे सफर के दौरान नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने मीडिया से मुखातिब होकर कई तरह की बातें कही, लेकिन इन सब के बीच एक गौर फरमाने वाली बात और एक ऐसे बयान जिसने bihar के सियासत को गर्म कर दिया, वो ये है कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने ऐलान कर दिया कि दो से तीन महीने बाद bihar में सत्ता परिवर्तित हो जाएगी, आप घबराइए मत। दरअसल मामला ये था कि स्थानीय लोगों की तरफ से लगातार आ, सरकार को लेकर कई तरह की शिकायतें की जा रही थी, शिकायतों का अंबार लगा दिया गया और यही वजह थी कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने ये बड़ा बयान दिया और ये तक कह दिया कि घबराइए मत, दो से तीन महीने में bihar में सत्ता परिवर्तित हो जाएगी। और इसी को लेकर अब bihar के सियासी गलियारों में चर्चाएं हो रही है। एक तरफ जहां हम के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने साफ तौर पर नसीहत दे डाली है कि दिल्ली में बैठकर कुछ भी नहीं होगा, bihar में जमीनी हकीकत देखनी होगी, समझनी होगी, कड़ी मेहनत करनी होगी। और अगर आप दिल्ली में बैठकर ये सपने बुन रहे हैं, ये ख्वाब देख रहे हैं कि आप bihar के सत्ता की कुर्सी पर विराजमान होंगे, तो बड़े शौक से सपने देखिए। क्या कुछ कह रहे हैं दानिश रिजवान, आप सुनिए।
देखिए, कल बड़ा हास्यप्रद लग रहा था जब नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav जी जनता को बरगलाने के लिए कह रहे थे कि तीन महीने में bihar सरकार गिर जाएगी। ये पहली भविष्यवाणी नहीं है। इससे पहले भी राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं ने साफ तौर पे कहा था कि चौदह जनवरी के बाद bihar सरकार गिर जाएगी। चौदह जनवरी गुजरे कितने दिन हो गए, आज भी bihar सरकार है और अब नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं कि तीन महीने में bihar सरकार गिर जाएगी। ऐसे लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि दिन में सपने जरूर देखिए, लेकिन सपनों को जमीन पर उतारने के लिए मेहनत करना होता है और ये मेहनत आजकल दिल्ली में कर रहे हैं। तो जब आप दिल्ली में मेहनत करिएगा तो bihar में मुख्यमंत्री कैसे बनिएगा? bihar में मुख्यमंत्री बनने के लिए माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी जैसा काम करना पड़ेगा और काम करिएगा तब जनादेश मिलेगा। अब दिल्ली में बैठे रहिएगा और सपना देखिएगा मुख्यमंत्री बनेंगे तो भाई बहुत बहुत बधाई हो आपको, दिल्ली में बैठ के आप मुख्यमंत्री बन जाइए।
तो आपको बता दें कि bihar के सियासी गलियारों में इन दिनों कई तरह की चर्चाएँ सामने आ रही हैं। एनडीए में तकरार को लेकर भी लगातार आरजेडी की तरफ से ये दावे किए गए थे कि bihar में सत्ता परिवर्तित होगी और आरजेडी की सरकार बनेगी, नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav सत्ता की कुर्सी पर विराजमान होंगे। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से लगातार आरजेडी की तरफ से दावे किए जा रहे हैं और इसके बदले में पलटवार भी सत्ता पक्ष की तरफ से किया जाता है और ये दावे सत्ता पक्ष की तरफ से किए जाते हैं कि पांच साल तो क्या, अगले पांच साल से दस साल तक हमारी ही सरकार होगी, ये ख्वाब आप दिन में बुनना बंद कर दे। हालाँकि इन सभी मामलों के बीच अब नसीहत दे दी है हम की तरफ से नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav को कि अब आपको कड़ी मेहनत करने की जरूरत है, तभी आप मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठ पाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।